नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news, मैं हूं आपके साथ आकाश त्रिवेदी। राजस्थान में बीजेपी के तमाम एग्जिट पोल को गलत साबित करते हुए कांग्रेस को सत्ता से बाहर कर दिया। बीजेपी रुझानों पर कांग्रेस से आगे निकल गई। उसकी रणनीति के आगे जादूगर का जादू भी फेल हो गया। दोपहर दो बजे चुनाव आयोग के आंकड़ों के अनुसार बीजेपी एक सौ तेरह सीटों पर आगे चल रही, जबकि सत्तर सीटों पर आगे होनी चाहिए। वहीं कांग्रेस की बात कर लें तो कांग्रेस यहां पर सत्तर सीटों पर आगे है। वहीं राज्य की विद्याधर नगर विधानसभा क्षेत्र से बीजेपी की diya kumari ने जीत हासिल कर ली। बीजेपी की जीत से उत्साहित पार्टी के कार्यकर्ता जश्न में व्यस्त हैं। हालांकि अभी सभी के मन में सवाल है कि राज्य का अगला सीएम कौन होगा। बीजेपी की तमाम सीएम फेस में से एक diya kumari भी बताई जा रही हैं। जब एएनआई ने यह सवाल किया तो उन्होंने कहा कि जो भी पार्टी जिम्मेदारी देगी मैं उसे निभाऊंगी। आपको बता दें कि diya kumari ने न्यूज एजेंसी एएनआई से बातचीत करते हुए कहा कि इस क्षेत्र में मैं नई थी, मुझे कार्यकर्ता एक एक घर लेकर गए, हम अच्छा चुनाव लड़े, परिणाम अच्छा आया, केंद्रीय योजनाओं में डिलीवरी में हमें फायदा हुआ। दूसरी तरफ डिलीवरी बहुत सारी बातें हुई, मोदी मैजिक आया और हम तीन राज्यों पर बड़े बहुमत के साथ सरकार बना रहे। हम सब ने एक कार्यकर्ता के रूप में काम किया है और हमने एक साथ काम किया है। इसके साथ ही diya kumari ने आगे कहा कि जो भी पार्टी जिम्मेदारी देगी मैं उसे निभाऊंगी। हम सरकार में आएंगे, जैसे केंद्र पर काम किया गया है, तुष्टिकरण से दूर रहूंगी और हटकर इन सब से व्यक्ति के रूप में काम करूंगी और एक उस इंसान के रूप में काम करूंगी जो आम आदमी के लिए फ़ायदा हो। वहीं लॉ एंड ऑर्डर दिखाया देगा, इस पर वो बात करेंगी। वहीं सीएम पर पद के सवाल पूछने पर diya kumari ने इस बात का जवाब दिया कि आ, ये चर्चा का विषय नहीं है, ये फैसला केंद्रीय बोर्ड लेगा, जो भी तय करेगा हम मानेंगे। हमारी सरकार विकास, रोजगार और महिला सुरक्षा पर काम करेगी। दर्शकों आपको बता दें कि जहां पर diya kumari को लेकर राजस्थान में इस बार अटकलें लग रही हैं और कहा जा रहा है कि राजस्थान पर diya kumari PM CM face के रूप पर दिखाई दे सकती हैं और ऐसे में diya kumari अपनी सीट से जहां पर उतरी थी वो जीत गई हैं और जहां पर वसुंधरा राजे भी एक सीएम फेस के तौर पर राजस्थान पर देखी जा रही है। अगर बीजेपी यहां पर पूरी तरह से जीतती है, पूर्ण बहुमत हासिल करती है, तो यहां पर बीजेपी आखिर किसको सीएम फेस बनाएगी, इस बात को लेकर भी तमाम जद्दोजहद चालू है। फिलहाल diya kumari ने इस पूरे मुद्दे पर कह दिया है कि ये आला कमान तय करेगा कि कौन सीएम होगा कौन नहीं, और अगर मुझे ये जिम्मेदारी दी जाती है तो मैं बड़े ही निष्ठा के साथ इस जिम्मेदारी को पूरी करूंगी और जो जनता के लिए काम करना होगा मैं वही काम करूंगी।